तो फ्रेंट्स मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं केरियर मित्रा के यूट्यूब चैनल को दोस्तों आज के इस वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक समिक्षा दिकारी का नोटिफिकेशन कब तक जारी हो जाएगा कौन सी डेट एक स्पेसिफिक डेट तो यहाँ पर आपको नहीं बताओंगा बट कल एक इनफॉर्मेशन मिली है उसके बहाफ पर ही इस वाले वीडियो के मैंने बनाया और यहाँ पर यह भी बताओंगा कि आप किस तरीके से पढ़ो कि आपका सिलेक्शन सुनिश्य दो पाए पढ़ने के लिए आप सारी होगे बट आपको वो चीज़ें नहीं याद आएंगी या फर आप confusion में फस जाओगे दो या तीन options के अंदर तो आप समझ नहीं पाओगे कि answer क्या होगा तो यहाँ पर यह भी मैं आपको बताओंगा कि पढ़ना कैसे है दूसरी बात जो notification की बारे में है notification आपको बहुत जल हैं तो साड़े तीन महीने के आसपास आपके पास हैं सारे subject आपको पढ़ने हैं आपको current affairs भी पढ़ना है अब यहाँ पर बात यह हो रही है कि पढ़ें कैसे कि आपको याद रहो selection आपका ensure हो पाए तो उसके लिए जरूरी यह है कि जब भी जो भी चीज़ आप पढ़ रह हो गए बट यहां पर हमारी कोशिश यह है कि जब भी वीडियो आए उस वीडियो के इंदर जितना भी content आपको दिया जाए वह content हाथ के हाथ आपको याद हो जाए जैसे अगर हम बात करें मैसूर और मराठा के युद्ध की तो अगर आपसे examination में अक्सर पूशा जाता है य यह वाला युद्ध कौन से सन में हुआ यह वाला युद्ध कौन से सन में हुआ तो इसको किस तरीके से simplify वे में आप याद रख सकते हो एक बार में वह उसमें बताया गया जो मारे 5000 कोशन का वीडियो सीरीज है उसको जरूर जोइन करिए history geography का इस समय स्टार्ट हुआ उन वीडियो को आप देखते चलिए अच्छा इसके अलावा अगर आप नहीं भी वीडियो देखना चाहते हैं तब मैं आपको बताओ जब भी आप कोई चीज पढ़ रहे हो उस पढ़े हुए को पहली चीज यह कि जब आप पढ़ रहे हो एक अपनी आंग क्लोज करो आइ अब वहां पर आपको बकसर वाला याद है कि 1764 में हुआ था उसके तीन साल बाद आपका मैसूर वाला हुआ था यानि कि फर्स्ट मैसूर वार यह 1767 में हुआ था ठीक है तो इस तरीके से आप चीजों को लिंक अप कर सकते हो यही केरियर मित्रा पर जो वीडियो जा रहे ह उनमें आप देख सकते हो तो यह एक सही तरीका होगा ताकि जो भी आप पढ़ो अगर आप मानलो पूरे सिलेबस का 50% भी पढ़ता हो लेकिन 50% वो कंक्रीट है वो आपको याद है तो याप यकीन मानो एक्जामिनेशन में सफल होने से आपको कोई रोक नहीं सकता हो और आ बारे में भी हम लोग आगे डिस्केशन करेंगे तो आप अगर चैनल पर नहीं अभी तक सब्सक्राइब करें चैनल को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और जो वीडियो यहां पर आ रहे हो उन वीडियो दिको धीक्यों सो उमज